हेलो वीवर्स आइम शहजाद आप देख रहे हैं दिश्वपिंग कैनल मैं आपके लेका हम वावे ओनर 7a मैं अभी इसके अन्बॉक्सिंग करने दगा हूं वो इसका कंप्यूट रिव्यू करूंगा तो आए शुरू करते हैं प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल फो लेटेस वीडियो अबाउट मॉबाइल फोन्स एंड गैजेट्स यह हुआवे का ओनर 7a है इसका मॉडल नंबर है ओनर 7a L29 यह मई 2018 में लांच किया गया है इसकी जो प्राइस है पाकिस्तान में 17,000 रुपे है इंडिया में इसकी प्रा प्राइस ग्राम इसका वेट है इसकी जो बॉड़ी डिमेंशन है 152.4, 73.1 और 7.8 mm इसकी ठिकने से इसका फ्रंट ग्लास है फुल ग्लास और अल्मिनियम के इसकी बॉड़ी है 5.7 इचस का डिस्प्ले है IPS LCD के पैस्ट्री टेस्ट स्क्रीन 16,000,000 के साथ इसका डिस्प्ले क रेजोलुशन है 720 x 1440, 1440 पिक्सल का है 282 पिक्सल डेंस्टी है इसकी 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 इसमें जो इम यूई है वो 8.0 है इसका जो चिप सेट है Qualcomm का है MSM8937, Snapdragon 430 और जो इसका CPU है Octa-Core का है 1.5 GHz का Cortex A53, GPU Andreno का 505 है और इसके अवेलिबल जो कलर्स है मार्किट में Black, Gold और Blue है इसका जो रियर कैमरा है वो 13 Megapixel का है LED Flashlight के साथ और आटो फोकस कैमरा है, कैमरा फीचर्ज में HDR है, Face Beauty, Panorama, Geo Tagging और Touch Focus है, Face All, Smile, Detraction भी करता है ये और इसका जो फ्रेंट कैमरा है वो 8 Megapixel का है इसके जो कैमरे में Book Effect या Wide Aperature Mode नहीं है, कैमरा Background Blur नहीं कर सकते है तो स्वीर काप अपनी पर नहीं ही फ्रेंट कैमरे में Background Blur का Option है नहीं, बैक कैमरे में ये Water और Dust Proof नहीं है, इसमें Miracast Wireless Display, Smart View ये जिसको Screen Mirroring कहते हैं, Wi-Fi Display भी कहते हैं ये इसमें अवेलिबल नहीं है Mirror Display भी इसको बोलते हैं, इसमें जो Sensors है, वो Accelerometer है, Proximity, Compass है, Other Features में ये Wi-Fi, Bluetooth, GPS, AGPS, Glonus, Radio, Voice Recorder, Books, Loudspeaker, 3.5mm का Audio Jack है इसके अदर Screen Recording ये नहीं करता, इसके अदर 2GB RAM है और 16GB Internal Memory है इसकी ये Dual SIM है, दोनों SIM जो इसकी है वो नहीं है और Dedicated Memory Card Slot है, इसकी 256GB तक ये Memory Card Support करेगा इसमें जो Android 8.0 है, जो कि अपक्रेडेबल है, इसका Software आप अपडेट कर सकते हैं, इसकी जो बैटरी है 3000MH की है, ये Fast Charging नहीं करता लेकिन 1 गहंटे 30 मिनिट में ये Full Charge कर देता है इसके जो Talk Time है 15 गहंटे है, वीडियो प्लेबेक 12 गहंटे का है, इसका Music Playback 70 गहंटे का है, और ये Games भी अच्छी प्लेए करता है ये OTG Supported है, 2.0 इसका Charging Connector है, इसका Rear Mounted Fingerprint Sensor है, Apps Lock भी इसके अदर है, आप तुमाम Apps को Lock लगा सकते हैं Face Unlock भी इसके अंदर मजूद है, इसके उटी के तौर पर, इसके अंदर Dual Application Mode नहीं है, Dual Apps आप इसके अंदर नहीं कर सकते LED Notification Light इसके अंदर है, स्क्रीन के अंदर, जब भी कोई आपको Miss Call यहां Alert आता है, तो LED इसकी Blink करेगी Split Screen फीचर भी इसके अंदर नहीं है, इसके असेसरी में शामल है, Charger, Documentation Book, USB Cable और Hand Free और इसके जो प्रोटेक्टर लगा हुआ है, प्रोटेक्टर फिलम इसके लगा हुआ है, दोस्तों अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आई हो, तो मेरे चैनल ज़रू सबस्राइब कीजिएगा, थैंक यो